दोस्तों नमस्कार आज के हमारे इस वीडियो में मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ कि आप एक ही नजर में पारवो बीमारी को कैसे पहचानेंगे आप कैसे पहचान करेंगे कि आपके डूप को पारवो हो गया है पारवो बहुत ही बड़ी बीमारी है और इसको एक नजर में पहचानने का तरीका शांदार मैं आज की इस वीडियो में लेके आया हूँ ताकि आप जल्द से जल्द पहचान कर सकें और जल्द से जल्द इलाज करवा सकें तो एक ही साइट में आप कैसे पहचानेगे देखिए अगर आपका डूप उल्टी कर रहा है दस्त कर रहा है यानि दोनों चलू है और दोनों में ही बलड आने लग गया है और आपने उसको हाथ लगा करके देखा या आपने थर्मामेटर लगा करके देखा और उसको बुखार मिला तो भाई एक ही दृष्टी में आप तुरंद पैचान लीजिए कि इसको पारवो हो गया है महीना कुन सा है और अगर महीना मार्च का चल रहा है फरवरी चल रही है या अप्रिल का महीना चल रहा है तो उस समय तो ये कलियर हो जाता है कि भाई इसे पारवो हो गया है क्योंकि महीना भी वही है इसके अलावा अगर उसकी उम्र अगर हम देखे उम्र क्या है क्या वो क्या वो पचास दिन से लेकर के और 50 से लेकर कि 120 दिन के बीच का है अगर वो वास्थाव में 50 से लेकर कि 120 दिन के बीच का है उसकी age तो भाई confirm आफ फर्स हैट में उसे पारवो गोशित कर सकते हैं जल्द से जल्द नजदी की पसुचिक सकी सला लें और जल्द से जल्द ट्रिट्मेंट करवाएं तकि वो ठ पी स्टेज में है आप समय को देख लीजिए मौसम को देख लीजिए क्या वो महीना जनवरी फर्वरी मार्ज अप्रेल का है या फिर उसको उल्टी और दस्त हो रहे हैं और दोनों में से एक में या दोनों में खून आ रहा है और बुखार है इसका मतलब उसे पारवो हो ग और बाहा है